Hello friends, welcome to our YouTube channel Asan Raah 4 You. Radhe Krishna दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं तुलसी विवाह मुहूर्त 2020, तुलसी विवाह विधि और व्रत कथा के बारे में, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और साथ ही फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। शास्त्रों में तुलसी पूजा का विशेष महत्व है। वैसे तो साल भर तुलसी जी की पूजा होती है, लेकिन कार्तिक मास में किया गया तुलसी पूजन और तुलसी के सामने दीपदान मनवांछित फल प्रदान करने वाला और भगवान विष्णु जी की कृपा दिलाने वाला होता है। यदि आप कार्तिक माह के किसी भी दिन भगवान श्री हरि को तुलसी चढ़ा देते हैं तो इसका फल गोदान के फल से कई गुना अधिक हो जाता है। शास्त्रों की माने तो कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी के दिन तुलसी विवाह कराने की परंपरा बेहद प्राचीन है। कुछ लोग एकादशी के दिन तुलसी विवाह कराते हैं तो वहीं कुछ लोग द्वादशी तिथि को तुलसी विवाह कराते हैं। तुलसी विवाह के लिए देव उठनी का यह दिन बहुत ही शुभ मुहूर्त माना जाता है। इस साल तुलसी विवाह गुरुवार के शुभ संयोग में 26 नवंबर को किया जाएगा। आइए बात करते हैं इसके शुभ मुहूर्त के बारे में। तुलसी विवाह की शुभ तिथि होगी 26 नवंबर गुरुवार को। द्वादशी तिथि प्रारंभ होगी 26 नवंबर प्रातःकाल पाँच बजकर दस मिनट पर। द्वादशी तिथि समाप्त होगी 27 नवंबर प्रातःकाल सात बजकर छियालीस मिनट पर। आइए बात करते हैं तुलसी विवाह विधि के बारे में। देव उठनी एकादशी या फिर द्वादशी, आप इन दोनों तिथियों में से जिस दिन भी तुलसी विवाह कराएं उस दिन सबसे पहले प्रातः स्नान के बाद व्रत का संकल्प करें और घर के आंगन में तुलसी के पौधे के पास गन्ने का मंडप बनाकर उसे तोरण से सजा लें। इसके बाद तुलसी के पौधे को लाल रंग की चुनरी चढ़ाएं और उन्हें श्रृंगार की वस्तुएं अर्पित करें। अब तुलसी के पौधे के पास भगवान विष्णु जी के शालिग्राम स्वरूप को रखें। दूध व हल्दी उन्हें समर्पित करें। तुलसी विवाह के समय मंगलाष्टक पाठ भी जरूर करें। अब दोनों के समक्ष घी का दीपक जलाकर तुलसी विवाह कथा पढ़ें या सुनें। अब घर के पुरुष द्वारा शालिग्राम को हाथों में लेकर तुलसी के पौधे की सात परिक्रमा करें और फिर शालिग्राम भगवान को तुलसी जी की बाईं ओर रख दें। अंत में आरती कर भगवान के चरणों का स्पर्श कर सुख समृद्धि की कामना करते हुए तुलसी विवाह संपन्न करें। आइए जानते हैं तुलसी विवाह की कथा के बारे में। पौराणिक कथा के अनुसार राक्षस कुल में बेहद सुंदर कन्या का जन्म हुआ जिसका नाम वृंदा था। वृंदा बचपन से ही भगवान विष्णु की पूजा करने वाली उनकी बड़ी भक्त थी। जैसे वह बड़ी हुई उसका विवाह असुर जलंधर से हो गया। वृंदा की भक्ति से जलंधर को भी ज्यादा शक्तियां प्राप्त हो गईं और वृंदा की भक्ति के कारण वह शक्तिशाली हो गया था और न केवल मनुष्य बल्कि देवताओं और राक्षसों पर भी अत्याचार करने लगा। सभी देवी देवता इस समस्या के निदान के लिए भगवान विष्णु जी की शरण में गए और तब देवताओं को इस समस्या से निकालने के लिए भगवान विष्णु ने जलंधर का रूप धारण कर वृंदा का पतिव्रता धर्म नष्ट कर दिया।
जिसकी वजह से जलंधर की शक्तियां कम हो गई और वह युद्ध में मारा गया। इस बात का पता चलते ही वृंदा ने भगवान विष्णु के इस छल के कारण उन्हें पत्थर हो जाने का श्राप दे दिया। सभी देवी देवताओं ने वृंदा से अपना श्राप वापस लेने का आग्रह किया। इसके बाद वृंदा ने अपना श्राप तो वापस ले लिया, लेकिन खुद अग्नि में भस्म हो गई। भगवान विष्णु ने वृंदा की राख से एक पौधा लगाया जिसे तुलसी नाम दिया और कहा कि मेरी पूजा के साथ तुलसी की भी पूजा की जाएगी। तभी से ही भगवान विष्णु जी की पूजा तुलसी के बिना अधूरी मानी जाती है।